दोस्तों, आपका स्वागत है एक नई वीडियो में। देखो, मैंने एक Realme का फोन review कर दिया गलती से, क्योंकि मैंने वो अपने लिए खरीदा था। उसमें जो परेशानियां थी मैंने आपको बता दी, पिछले एपिसोड में आपने देखा होगा। और आप मानोगे नहीं कि वो वीडियो को इतना ज्यादा सपोर्ट मिला है, मतलब लोग लिटरली ये चाहते हैं कि मैं सारे काम छोड़कर सिर्फ फोन review करना शुरू कर दूं। क्योंकि वो फोन मैंने खुद अपने पैसों से खरीदा था तो उसको बिल्कुल अनबायस्ड होना तो तय ही था, वहां पर मैं कोई भी बायस चीज नहीं बोली। इस चीज को देखते हुए दोस्तों मैंने एक नया फोन और खरीदा है और ये मैंने लोकल मार्केट से खरीदा है। इस फोन का नाम है Redmi 12 5G, आपके पास ये दिख सकता है। ये फोन ग्यारह हजार सात सौ रुपए का है ओरिजिनल। अगर आप डिस्काउंट डिस्काउंट लगा के ऑफलाइन मार्केट से अभी इसी वक्त खरीद के आए तो चार जीबी एक सौ अट्ठाईस वाला। अब इस फोन के बारे में बात करते हैं कि क्या ये फोन उस फोन से बेटर है या ये फोन भी उसी कैटेगरी में आता है। अब ये दो फोन review करने का मतलब ये है कि मैं लगभग इस कैटेगरी को अच्छे से कवर कर ले रहा हूं, क्योंकि ये दोनों ही फोन अब इस सेल में भी और वैसे भी मार्केट में बहुत पॉपुलर है, क्योंकि दोनों ही फोन 5G हैं और बहुत ही पॉपुलर ब्रांड्स Realme और redmi से आते हैं। इस फोन के स्पेक्स की बात करते हैं तो इस फोन में आपको मिलती है 128 का स्टोरेज मिलता है, चार जीबी रैम है जिसमें चार जीबी एक्स्ट्रा virtual ram मिलता है, तो आठ जीबी इन्होंने बॉक्स पे लिख दिया है। वैसे ये चार जीबी रैम वाला वेरिएंट है, ग्यारह हजार सात सौ रुपए का मुझे ये पड़ा है। और इसके बात करते हैं, इसमें जो प्रोसेसर है वो snapdragon 4 gen 2 है, जो कि इंडिया में पहली बार किसी स्मार्टफोन में देखा गया है, वो Redmi 12 5G में ही देखा गया है। चार नैनोमीटर की आर्किटेक्चर पर इसकी फैब्रिकेशन हुई है, चार नैनोमीटर। आप सोच सकते हो Realme का जो डिवाइस था वो छह नैनोमीटर पर था और उस पर वो हल्ला मचा रहे थे। MediaTek Dimensity six one zero zero plus पर था वो, और ये snapdragon 4 gen 2 है। ज्यादा पावर एफिशिएंट है, आपको पता चल गया होगा नंबर से, चार नैनोमीटर पर है ये। इसकी स्क्रीन बहुत बड़ी है, 6.79 की फुल एच डी डॉट वाली डिस्प्ले है, आप देख सकते हो डिस्प्ले बहुत बड़ी है और फोन कंपैरेटिवली ज्यादा स्लिम है। इस फोन का जो मेन हाईलाइट है वो मुझे इसकी बैक लगी। अब बैक इसलिए कि दोस्तों पूरी ग्लास बैक है। ये फोन 11,700 का है। अब मैं बिल्कुल कह सकता हूं अगर हाथ में आपने ये पकड़ा हुआ है, इससे सुंदर फोन मैंने नहीं देखा, ये सच बात है। मैं इसके माइनस पॉइंट भी बताऊंगा और प्लस भी बताऊंगा। मेरा खरीदा हुआ बिल मेरे पास है तो किसी कंपनी के उसमें नहीं बोल रहा हूं मैं, और यही फायदा होता है, बाद में बताऊंगा पूरी मैं कंक्लूजन। इसका बैक बहुत सुंदर है दोस्तों, आप वीडियो में भी देख पाओगे। इसका जो कैमरा प्लेसमेंट है और पीछे का जो ग्लास बैक है सुंदर दिया है। प्रॉब्लम कहां है दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम भी है कि redmi AMOLED देता है, क्योंकि Redmi Note 11 में AMOLED display था, इसमें AMOLED नहीं है, LCD display है बट बहुत सुंदर है। लेकिन फिर भी LCD जो होती है वो LCD ही होती है, AMOLED AMOLED ही होती है, इसमें AMOLED नहीं है। बहुत स्लीक है। ब्लोटवेयर की बात करें तो हाँ, इसमें कुछ गेम आते हैं, लेकिन फालतू एड या वो सारी जो Realme में चीज आती है डॉजी, वो इसमें नहीं है। MIUI 14 है, Android 13 के साथ आता है ये, और इसमें शायद दो तीन साल तक अपडेट आपको मिलेंगे, तो ये बहुत ही अच्छी बात है।
बात करूं मैं इसके गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो दोस्तों गेमिंग परफॉर्मेंस में ये Realme के 60X 5G जो मैंने एक review किया था नार्जो वाला, उससे कई गुना ज्यादा बेहतर है, क्योंकि अगर आप इसमें पबजी खेलोगे, मैंने इसमें BGMI खेला और उसमें मुझे बैलेंस्ड में अल्ट्रा फ्रेम रेट मिल रहा था, जो कि मुझे Realme के फोन में नहीं मिल रहा था। तो ये एक बहुत इसकी प्लस पॉइंट है। क्रिस्टल डिजाइन है पीछे का बैक, और इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास IP53 रेटिंग है डस्ट और वाटर स्प्लैशेस के लिए। 5000 एमएएच की, एमएएच की बैटरी है, UFS 2.2 storage, 90 हर्ट्ज की इसकी Display है दोस्तों, 90 हर्ट्ज। वहां पर आपको 120 देखने को मिलती थी, लेकिन ये 90 है। तो मेरे हिसाब से 60 से ऊपर जो भी हो, 90 हो, 120 हो, तो ज़्यादा उतना आजकल कोई फर्क पड़ता नहीं है। अगर आपको फर्क पड़ता है तो ये भी चीज़ एक देखने वाली है, उसमें 120 हर्ट्ज है, इसमें 90 हर्ट्ज है, तो वो देख लेना। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि अरे सागर भाई यूट्यूब पे तो इतना ही चलता है, ये कोई फ्लैगशिप फोन थोड़ी है। बट फिर भी मेरे हिसाब से अगर refresh rate ऐसा दे रखा है तो सब जगह ये होना चाहिए, नहीं है तो ये एक प्रॉब्लम वाली बात हो सकती है। कैमरा सैंपल्स मैं आपको दिखा दूंगा, गेमिंग के भी सैंपल मैं आपको दिखा दूंगा।
दोस्तों ये ये एक सैंपल वीडियो है Redmi 12 5G के front camera से। मैं 1080p 30 FPS पे वीडियो बना रहा हूँ। इससे आपको आइडिया लगेगा कि इसका front camera कितना अच्छा काम करता है, कैसी वीडियो ये बनाता है।
इसके बैक कैमरा से अगर आप व्लॉग करना चाहो, वीडियो बनाना चाहो, तो किस तरह की क्वालिटी आपको देखने को मिलती है। यहाँ पर भी 1080p देखने को मिलता है और 30 FPS का जो आपको सपोर्ट मिलता है इसमें। तो इस तरह की वीडियो इसके बैक कैमरा से आप
तो कुल मिलाकर मेरे हिसाब से अगर आप Realme Narzo 60X 5G खरीद रहे हो 12,900 कुछ रुपए का, उसके जगह दोस्तों आपको ये ले लेना चाहिए। नो डाउट ये चाइनीज है, नो डाउट इसमें भी थोड़े ब्लोटवेयर हैं, लेकिन उसके बाद भी प्रोसेसर को देखें, Display को देखें, फोन के डिजाइन को देखें, 3.5 mm का जैक मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, और क्या बच्चे की जान लोगे। <laughs> तो दोस्तों मेरी नज़र में थम्स अप है, ये डिवाइस आप ले सकते हो। अब देखो कितना प्यारा है, और अगर किसी के पास है यार वो तो इसके एक बार बैक देख के देखना है, इसकी सिर्फ बैक ही नहीं प्रोसेसर वगैरह सब बहुत अच्छा है इसका दोस्तों। तो ये मेरी राय है इस फोन के बारे में। प्रॉब्लम्स इसमें हैं। कैमरा देखो गाइज इसका जो है वो एवरेज redmi का कैमरा है, मतलब ऐसा कैमरा है कि चीप चाइनीज कैमरा इसे मैं कहूं तो कोई बुरा नहीं है, और redmi इस चीज़ को बिल्कुल इंप्रूव नहीं कर रहा। आप नए नए मॉडल ला रहे हो, अच्छी बात है, सारे स्पेक्स अच्छे आ रहे हैं, कैमरा के साथ प्लीज़ इंप्रूवमेंट कीजिए आप। मैं redmi को बोलना चाहता हूं, सिर्फ अगर कैमरा के लिए खरीद रहे हो तो दोस्तों शायद ये आपके लिए डिवाइस नहीं है, क्योंकि कैमरा इसका बहुत ही एवरेज है, बैक भी और फ्रंट भी। सैंपल देख के आपको पता चल गया होगा।
और कैमरा खराब है, थोड़े ब्लोटवेयर भी हैं, MIUI है, अभी हाइपर ओएस आ गया है, उसका अपडेट आएगा नहीं आएगा पता नहीं, इसमें तो आ जाना चाहिए क्योंकि नया डिवाइस है। 5G फोन है, सारे ही बैंड को सपोर्ट कर, सपोर्ट करता है। 5G चला के देखा है इसमें बहुत बढ़िया चलता है, फुल स्पीड आती है, कोई भी दिक्कत नहीं है। बैटरी भी इसकी बहुत लाजवाब है, आजकल फोनों की बैटरी अच्छी ही आ रही है, तो एक दो दिन आराम से पावर यूजर भी हो तो लास्ट कर जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये मेरी राय है दोस्तों redmi के 5G फोन के लिए। अगर आप कंक्लूजन दिखाते हैं कि अगर आपको ऐसा डिवाइस चाहिए जो 5G हो और बाकी सारी चीजें ठीक ठाक हों और दिखने में सुंदर हो और बड़ी स्क्रीन हो और स्लीक हो, डिजाइन हो अच्छा और 5G डिवाइस, तो इसको आंख बंद करके ले लो आप। अगर आप ऐसा डिवाइस चाहते हो जिसका कैमरा लाजवाब हो, जो थोड़ा मोटा भी हो तो चलेगा, कैमरा लाजवाब हो और आपको इसके डिजाइन से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आपको ये नहीं लेना चाहिए। गेमिंग के लिए भी ये डिसेंट है। अब देखो ये तो इसका review हो गया, मैंने बता दिया। क्या अब मैं फोनों के review करना शुरू करूंगा? दोस्तों ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मार्केट में हर एक डिवाइस मैं अपने पैसों से नहीं खरीद सकता। अगर मैं ऐसा करता हूं तो मुझे मंथली करोड़ों रुपए का बिजनेस करना पड़ेगा, करोड़ों करोड़ों रुपए खर्च करने पड़ेंगे, जो कि मैं नहीं कर सकता। हर एक डिवाइस को मैं नहीं खरीद सकता। अगर कंपनियां मुझे डिवाइस देती हैं तो मुझे उनके फेवर में बोलना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं उनके फेवर में नहीं बोलूंगा तो कंपनियां मुझे डिवाइस देंगी क्यों? आपको मैं एक वीडियो बना के दे सकता हूं, क्योंकि मैं हर, आपने देखा होगा सागर भाई ने एक बजट फोन कवर किया, आप दूसरा कवर कर रहे हैं, क्या सागर भाई आप सारे कवर करेंगे? दोस्तों ये पॉसिबल नहीं है, मैं नहीं कर सकता। जो चीज मैं कर सकता हूं कि मैं आपको बता सकता हूं ऐसी टिप्स और ट्रिक्स जिससे आप पकड़ सकते हो कि कोई भी इंसान अगर किसी फोन को review कर रहा है वो जेन्युइन कर रहा है या फेक कर रहा है। इसकी एक मास्टर वीडियो मैं बना सकता हूं। तो अगर आप चाहते हो कि वो वीडियो मैं बनाऊं जिससे आप किसी भी यूट्यूबर को पकड़ पाओ, क्योंकि मैं एक यूट्यूबर हूं, पिछले आठ सालों से काम कर रहा हूं, तो मैं आपको ऐसी चीजें बता सकता हूं जिससे आप किसी भी रिव्यूअर को देख के बता सकते हो कि ये गलत बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, ये एक पेड और बायस्ड review है। ये चीज मैं कर सकता हूं। और मैं आपको यह भी बता सकता हूं कि अगर आपको smartphone खरीदने जाएं तो आपको क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना चाहिए। ये दो वीडियो हैं जो मैं फ्यूचर में दे सकता हूं। उसके अलावा अगर मैं अपने लिए कभी कोई smartphone खरीदूंगा तो उसकी वीडियो मैं बनाकर आपको दे दूंगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे जरूर बताइए, और अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कीजिए। कमेंट्स आप नीचे लीव कीजिए, मैं पढ़ता हूं उन्हें, बहुत अच्छा लगता है कमेंट पढ़ के। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फोन खरीदना है नहीं खरीदना है आपकी मर्जी, मैंने unbiased review दे दिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन rupees के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.